B है जो अपना एसएल जिसने दिमाग में रखा होता है सिस्टम पे नहीं, वो अपने एसएल का जो है इंतज़ार करता रहता है। वो सोचता है थोड़ी सी देर साथ है उसका बहुत बड़ा लॉस हो जाता है। तो नेक्स्ट डे फिर से Trading में आते हैं। जो मिस्टर A है वो अपने सेटअप के हिसाब से Trading कर रहा है, उसको मिस्टर A मिस्टर B दो तरह के लोग होते हैं, ये Trading में दोनों ही साथ में उतरते हैं। मिस्टर A का जो है अपना लॉस हुआ होता है मार्केट में और मिस्टर B जो है उसका भी लॉस हुआ होता है, ठीक है। अब इन दोनों की साइकोलॉजी को हम समझते हैं मार्केट में क्या चीज़ है। आप जो है कमेंट बॉक्स में बताइए मिस्टर A और मिस्टर B अगर ये दोनों Trading करते हैं एक ही सेटअप पर, किस पर्सन का जो है साइकोलॉजी बेस्ट होगा, मिस्टर A का होगा या मिस्टर B का होगा, ठीक है। मिस्टर A कौन सा पर्सन होता है जिसका लॉस होता है और मिस्टर B कौन सा होता है जिसका लॉस होता है। लॉस दोनों ही का वो होता है, ठीक है। इसमें आप थोड़ा कंफ्यूज हो गए, इसको मैं पूरा डिटेल में समझाने वाला हूँ इस वीडियो के माध्यम से। क्या होता है, दोनों ही एक सेटअप के हिसाब से Trading करते हैं, ठीक है। मिस्टर A भी Trading सेटअप के हिसाब से वर्क करता है और मिस्टर B भी Trading सेटअप के हिसाब से करता है, ठीक है। बात आती है यहाँ से आगे, ठीक है। Setup follow करने के बाद मिस्टर A के पास जो है अपना स्टॉप लॉस का प्लान सिर्फ दिमाग में होता है, है ना। मिस्टर B का स्टॉप लॉस अपने सेटअप पर होता है, ठीक है। सेटअप में मतलब यानी लगा होता है। जैसे ही मिस्टर A का लॉस हो जाता है वो तुरंत जो है मार्केट से एग्जिट हो जाता है, उसने कहीं ना कहीं अपना सेटअप पे लगा। और जो मिस्टर B है वो अपने लॉस पे वहाँ पे वेट करता है कि सोचता है, वो होप में आ जाता है, उसको जो है ऐसा विश्वास होता है कि मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकता है, ठीक है। वो फिर इंतज़ार करता है। वहीं पे मिस्टर B क्या करता है, वहाँ पे जो जहाँ मार्केट उसका एसएल हिट कर गया, उसके बाद उसका जो है सेलिंग साइड एसेट सेटअप बन रहा है, वो वहाँ पे भी अपना ट्रेड ले लेता है, ठीक है। मिस्टर B ये जो है वहाँ पे अपना ट्रेड ले लेता है। ट्रेड लेने के बाद उसका दूसरे बंदे का जो मिस्टर B है जो अपना एसएल जिसने दिमाग में रखा होता है सिस्टम पे नहीं, वो अपने एसएल का जो है इंतज़ार करता रहता है। वो सोचता है थोड़ी सी देर और वेट करता हूँ, थोड़ी देर और वेट करता हूँ। वहीं पे जो जो मिस्टर है वहाँ पे वो प्रॉफिट करता है और जो दूस, दूसरा पर्सन उसके साथ है उसका बहुत बड़ा लॉस हो जाता है, ठीक है। क्या होता है, बहुत बड़ा लॉस। उसके बाद वो दोनों ही जो है एक प्रॉफिट बुक करता है, उसी ट्रेड में एक का लॉस हो जाता है, कहीं ना कहीं उसने अपना लॉस दे दिया, दूसरी बार उसने जो है उसका उसी ट्रेड को रिवर्स करके अपना प्रॉफिट कर दिया। कहीं ना कहीं वो अपने सेटअप के हिसाब से Trading करता है। सेटअप उस मिस्टर B का भी जो है सेटअप बोल रहा था कि आप यहाँ से निकल जाइए और नीचे सेलिंग साइड अपना ट्रेड बनाइए, ठीक है। उसी उस, वो दोनों ही पर्सन नेक्स्ट डे फिर से Trading में आते हैं। अब इस दिन का मैं आपको बताता हूँ नेक्स्ट डे क्या होता है। जो मिस्टर A है वो अपने सेटअप के हिसाब से Trading कर रहा है उसको फिर प्रॉफिट होता है। जो मिस्टर B है उसका कल बहुत बड़ा लॉस हुआ था, उसको जो है जैसे प्रॉफिट होता है वो तुरंत एग्जिट हो जाता है। वो किस कारण एग्जिट होता है, उसको लगता है कहीं आज मेरा लॉस ना हो जाए, ठीक है। क्या चीज़ हुई, कहीं मेरा आज लॉस फिर से ना हो जाए, वो कहीं ना कहीं अपने सेटअप से एग्जिट हो गया। देखो ये अब आपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, आप कौन से ट्रेडर बनना चाहते हैं, मिस्टर A बनना चाहते हैं या मिस्टर B बनना चाहते हैं। इस वीडियो को अगर आपने सही से समझा नहीं है तो आप दोबारा देख सकते हैं इस वीडियो को। ये वीडियो आपकी जो है 2024 में लाइफ चेंज कर सकती है। सिर्फ मैंने दो ही बातें बोली है, मिस्टर A और मिस्टर B, ये दोनों चीज़ें आपने समझनी पड़ेगी। इनमें से आप कौन से ट्रेडर इस समय है या कौन सा ट्रेडर आने वाले टाइम में बनना चाहते हैं, ठीक है। इसमें जो है साइकोलॉजी टोटल क्लियर हो गया इसी पॉइंट में, ठीक है। आपका आप कौन सा ट्रेडर बनना चाहते हैं, मेरे हिसाब से जब भी आपको मौका मिलता है, जब भी आपका सेटअप बोलता है कि आप एंट्री कीजिए, तो आप ज़रूर एंट्री कीजिए अपने एसएल के साथ, एक स्ट्रिक्टली एसएल, ठीक है। स्ट्रांगली अपना एसएल लगाइए, अपना जो है Trading कीजिए। जब भी आपका एसएल सेटअप बोलता है कि आपका एसएल भाई साहब हो चुका है, तो वहाँ से आप तुरंत अपना निकल निकल जाइए। और फिर आपका सेटअप बोलता है कि आप नीचे को भी ट्रेड ले सकते हैं, तो आप नीचे को भी अपना ट्रेड बना सकते हैं। सिर्फ आपने अपना कर्म करना है, ठीक है। ये कर्म की जो बात आती है, आप अपना कर्म कीजिए, फल की इच्छा मत कीजिए, ठीक है। ये जो है आपका गीता में बोला गया कि आप कर्म करते रहिए, अपने फल की इच्छा मत कीजिए। कहने का मतलब है आप प्रोसेस को फॉलो कीजिए, आप जो है अपना लॉस प्रॉफिट को मत देखिए, ठीक है। जैसे ही आप प्रोसेस को फॉलो करता रहेंगे करते रहेंगे अपने सबकॉन्शियस माइंड में, ठीक है, जो हमारा जो है सबकॉन्शियस माइंड रहता है उसमें जैसे ही सारी बातें फीड हो जाती है, फिर आप जो है ऑटोमेटिकली उस बाइक की तरह, उस कार की तरह जैसे कुछ सामने आएगा आप ब्रेक दबा देंगे। वहाँ पे आपने दिमाग में थोड़ा सोचना है कि सामने आ गया मैंने ब्रेक मारी, नहीं, आपका सबकॉन्शियस माइंड ऑटोमेटिकली आपके लिए काम करेगा। मैं भी चाहता हूँ कि आप 2024 में इतने परफेक्ट हो जाइए Trading में कि आपका सबकॉन्शियस माइंड जो है आपके लिए ट्रेड करे, यानी उसमें इतनी अच्छी चीज़ें डालिए कि यहाँ पे ट्रेड बन रहा है, यहाँ पे लीजिए, यहाँ पे एसएल हो गया, यहाँ पे एसएल काटिए, यहाँ पे फिर से ट्रेड बन रहा है, यहाँ पे लीजिए, यहाँ पे एसएल बन रहा है, यहाँ पे काटिए, ठीक है। अगर आप फुल टाइम ट्रेडर है तो, अगर आप पार्ट टाइम ट्रेडर है फिर भी वहाँ पे भी आप स्विंग ट्रेड करेंगे, फिर भी वहाँ पे एसएल का आपका जो आपका एसएल जोन होगा वहाँ पे आपने निकलना ही निकलना, ठीक है। अगर ये दो बातें आपने 2024 में सीख ली, उसको जो अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट कर दिया और उसको Trading में एग्जीक्यूट कर दिया, आप गारंटीड जो है कुछ ना कुछ आपके अंदर ऐसा चेंज होगा जो आज तक पिछले छः सात साल से चेंज नहीं आया होगा आपके अंदर, ठीक है। इसलिए आप मेरी दो बातों को बिल्कुल ध्यान से सुनिए, फिर से आप वीडियो देखिए इसको, अगर आपको अच्छी लगी तो इसको शेयर कीजिए, कमेंट में ज़रूर लिखिए कुछ ना कुछ। और देखो कमेंट क्या होता है, एक आपका विचार होता है जो आपको लगता है वीडियो देखने के बाद। आपको लगता है कि वीडियो बेकार है, आप डिसलाइक कीजिए। आपको लगता है वीडियो अच्छा है, आप लाइक कीजिए, ठीक है। अगर आपको लगता है कि वीडियो में कुछ कमी है तो आप लिख के भेजिए। हर चीज़ आपको करना ज़रूरी है अगर आप देख रहे हैं, ठीक है। मेरा जो है सिर्फ और सिर्फ मेरा मकसद ये था, अगर मैं आपके छः मिनट यहाँ पे इस वीडियो में ले रहा हूँ तो आपको कुछ ना कुछ अच्छी चीज़ सीखने को मिले जिससे फ्यूचर में आपको जो है बेनिफिट हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो इसको ज़रूर शेयर करें, लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।